हेलो बच्चों, आज हम जो class 10th में ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम होना है इस बार फर्स्ट टर्म का, उसमें किस टाइप के क्वेश्चंस लेटर पे आना एक्सपेक्टेड है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और जल्दी we start. Prabhu Kumar has written a letter to the editor of the Times of India expressing concern over nuisance caused by loud speakers in the area. तो यह प्रभु कुमार हैं जो टाइम्स ऑफ इंडिया नाम के न्यूज़पेपर के जो एडिटर हैं, संपादक हैं, उनको लेटर लिख रहे हैं और उनका कंसर्न ये है कि उनके एरिया में लाउड स्पीकर की वजह से जो परेशानी उन लोगों को होती है। ठीक है, तो आगे देखिए, some gaps have been left in the letter and marked as question number 1 2 3 4 5। Complete the letter by choosing the correct option. और इस लेटर में उन्होंने ऑलरेडी लिख के दिया है, लेकिन कुछ गैप्स दिए हुए हैं और उनको नंबर 1 2 3 4 5 करके मार्क कर दिया है। तो यानी कि जित नीचे जो है इन गैप्स को भरने के लिए आपको चा-, एक क्वेश्चन मिलेगा और उस क्वेश्चन तो मतलब यहाँ पर यह है कि आपको इस गैप को फिल करना है और उसमें चार ऑप्शन मिलेंगे, उसमें चार ऑप्शन में से आपको करेक्ट ऑप्शन चूज़ करके आपको सही आंसर फिल करना है। तो देखिए यहाँ पर उन्होंने पूरा लेटर लिख के दिया है कि seventeen E Ravidas road, Kochi, March zero six दो हज़ार इक्कीस, the editor the Times of India, New Delhi. ठीक है, तो मैंने इसका पूरा फॉर्मेट कि लेटर का क्या होता है Nautiyal ma'am English Vinglish पे डाल दिया है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप वहां से भी चेक कर सकते हैं कि लेटर फाइनली कैसा लिखा जाता है। ठीक है, तो देखिए सब्जेक्ट यहाँ पर है कि nuisance caused by loud speaker, परेशानी जो कि लाउड स्पीकर के कारण होती है। तो sir, through the column of your esteemed newspaper, आपके एक स्टीम्ड न्यूज़पेपर यानी कि एक सम्मानित न्यूज़पेपर के एक कॉलम के द्वारा I would like to draw your kind attention towards the nuisance caused by the excessive use of loud speaker in my city. कि मैं आपका ध्यान जो हूँ हमारे शहर में जो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है लाउड स्पीकर का, excessive use of loud speaker का मतलब है बहुत ज़्यादा लाउड स्पीकर का यूज़ होता है, उसकी वजह से जो परेशानी होती है उसकी तरफ मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। आगे देखिए, in fact this is a high time for the students, और वास्तव में ए, ए, ये बहुत हाई टाइम है स्टूडेंट्स के लिए कि मतलब बिल्कुल परीक्षाएं नियर है, बहुत उनके लिए बहुत प्रीशियस टाइम है। क्वेश्चन नंबर 1 यहाँ पर डैश कर दिया है, तो students prepare till late night, students जो हैं अपना कोर्स देर रात तक पूरा करते हैं। बस अब यहाँ पर रुक जाइए। अब देखिए क्वेश्चन 1 में आपको क्या ऑप्शन दिए हैं। Question 1, they are applying for admission to new college, ये क्या हाई टाइम है उनके लिए। देखिए फिर से पढ़िए कि उससे पहले लाइन है this is a high time for the students as, है ना, एज के बाद आपको सही ऑप्शन ढूंढना है कि पहला ऑप्शन दिया कि they are applying for admission to new colleges, no बिल्कुल नहीं भैया, बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हैं कि एडमिशन के लिए भरेंगे, गलत। They are celebrating their new classes, वो अपने नए क्लास सेलिब्रेट कर रहे हैं, बिल्कुल नहीं। नंबर 3 सी देखिए, they are busy in their preparation for the coming examination, yes high time इसलिए क्योंकि वे अपने आने वाले जो एग्जामिनेशन है तो उसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। तो ये हमको सही लग रहा है, लेकिन हमें सारे ऑप्शन चेक करने पहले, तब हम फाइनल करेंगे कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो डी है, they are creating a lot of chaos and loud loud noise, कि लाउड स्पीकर जो है बहुत, बहुत केओस, अव्यवस्था कॉज कर रहे हैं, का कारण बन रहे हैं और लाउड नॉइज प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमको सी और डी में कंफ्यूजन है बच्चों, लेकिन आप देखिए अब कैसे चुनना है। अब आपको देखना है कि in fact this is a high time for the students as, as they are busy in their preparation for the coming examination. ये हाई टाइम है स्टूडेंट्स के लिए क्योंकि वे उनको वो अपने कोर्स को प्रिपेयर करें एग्जाम्स के लिए। So C is the correct answer. ठीक है, अगला देखिए आगे बढ़ते हैं। They want to have peace of mind for preparation, और उनको दे मतलब स्टूडेंट्स को, बच्चों को अपने प्रिपरेशन करने के लिए एग्जाम के लिए पीस ऑफ माइंड चाहिए, शांत, शांत दिमाग चाहिए। फिर आगे देखिए एंड देयर आफ्टर कि प्रिपरेशन करने के लिए शांत दिमाग चाहिए, और इसके बाद देयर आफ्टर माने इसके बाद क्या चाहिए, नंबर क्वेश्चन 2 है ना, something is missing but the loud speakers continuously disturb their peace of mind. लेकिन लाउड स्पीकर जो है लगातार उनके शांति को भंग कर रहे हैं। तो अब नंबर 2 पे हमें क्या ढूंढना है कि फिर से देखिए, they want to have peace of mind for preparation and thereafter, उनको पीस ऑफ माइंड चाहिए और उसके बाद क्या चाहिए नहीं देखिए क्वेश्चन 2 में क्या भरना जा सकता है, बैलेंस डाइट चाहिए उनको प्रिपरेशन के बाद, साउंड स्लीप चाहिए, ड्रीमलेस साउंड स्लीप का मतलब है गहरी नींद, अच्छी नींद, बैलेंस डाइट का मतलब है कि एक, अ, बैलेंस्ड खाना है ना, ड्री-, जिसमें ता-, ताकत का भी सामान हो और उनको एनर्जी भी मिले, ड्रीमलेस स्लीप कि जिसमें कि जिसमें ऐसी नींद जिसमें सपने ना हो, बिल्कुल गलत। स्लीपलेस नाइट कि भैया स्लीपलेस नाइट क्यों चाहिए होंगी, जब उनको प्रिपेयर करके शांत दिमाग रखना है तो कल के लिए रिजुविनेट भी तो करना होता है, इसलिए साउंड स्लीप चाहिए होती कि बच्चों को। कि हाँ, फिर से बेटी, they want to have peace of mind for preparation and thereafter, उनको शा-, शांतिपूर्ण दिमाग चाहिए कि वो अपने शांति से प्रिपेयर कर सके, एंड देयर आफ्टर इसके बाद साउंड स्लीप, उसको गहरा अच्छी नींद चाहिए उनको, तो साउंड स्लीप इसका आंसर है। ठीक है, क्योंकि अगर वो साउंड स्लीप नहीं लेंगे तो कल भी तो काम करना है, वो कैसे करेंगे। आगे देखिए क्वेश्चन 3, फिर sound sleep but the loud speaker continuously disturb their peace of mind, लेकिन ये लाउड स्पीकर्स जो हैं कंटिन्यूसली उनकी शांति को भंग करते हैं, यानी कि रात को प्रिपरेशन करने के बाद वो सोना चाहते हैं तो सोने नहीं दिया जाता। The excessive use of loud speaker at, बहुत ज़्यादा लाउड स्पीकर का यूज एट, अब क्वेश्चन 3 में क्या भरना है आगे देखते हैं। On any special occasion is not only a cause of distraction for students but it cause nuisance even to common man and patients. आगे देखिए क्वेश्चन 3 क्या है, क्वेश्चन थ्री में हमको देखना है कि dash on any special occasion is not only a cause of distraction. अब आगे देखिए क्वेश्चन थ्री में क्या है, स्कूल्स एंड कॉलेजेस है। अगला देखिए religious places, rallies, public gatherings. Number C है, इधर लिखा है ऊपर, marriages and functions, hunger strikes. Hunger strikes होती है भूख हड़ताल, मैरिज एंड फंक्शन सब जानते हैं। रिलीजियस प्लेस पे, रैलीज में, पब्लिक गैदरिंग्स में जो लाउड स्पीकर बजते हैं। सो, अब देखिए फिर से क्वेश्चन थ्री पे आइए। अब यहाँ पर क्वेश्चन थ्री पे इसका सही आंसर है स्कूल कॉलेजेस में नहीं बजते, यहाँ पर ना रिलीजियस प्लेस पे बजते हैं, मंदिरों में बजते हैं, रैलीज में बजते, मंदिरों मस्जिदों में बजते हैं, जितने भी रिलीजियस प्लेसेस होते हैं तो वहाँ बजते हैं, रैलीज में बजते हैं, है ना, जो रैलियाँ निकलती हैं, पब्लिक गैदरिंग्स में जो लाउड स्पीकर बजते हैं, वो आंसर है इसका सही। ऑन एनी स्पेशल ओकेजन कि इन सब जो रिलीजियस प्लेस पे, रैलीज पे और जो पब्लिक गैदरिंग्स होती हैं उन पे जो लाउड स्पीकर बजते हैं, और एनी स्पेशल ओकेजन किसी खास उत्सव पे, is not only a cause of distraction for students. ये सिर्फ बच्चों को, स्टूडेंट्स को ही डिस्ट्रैक्ट नहीं करते हैं, उनका ध्यान का खिंचाव का कारण नहीं बनते, but it causes nuisance of even to common man and patients. कि ये जो कॉमन लोग होते हैं, जन साधारण को और जो खास करके मरीज हैं उनको भी परेशान करते हैं। Strict laws should be enforced, और कठिन कानून का पालन करवाना चाहिए, इन्फोर्स करना चाहिए, उनको लागू करना चाहिए। If laws prohibiting loud speakers are not followed, अगर जो लॉज जो लाउड स्पीकर के संबंध में बनाए गए हैं अगर ये लोग नहीं मानते तो उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करवाना चाहिए। तो I would request you, question number four, अब मैं आपसे क्या रिक्वेस्ट करता हूँ, so that the concern authorities initiate necessary steps. I would request you, number four पे देखिए, टू टेक इमीडिएट एक्शन, कि आप तुरंत एक्शन लीजिए, मैं ये आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। Number two, to start a protest and hunger strike, कि आप उसका विरोध कीजिए और भूख हड़ताल कर दीजिए, नहीं। To join hands with me, कि मुझसे हाथ मिला लीजिए, नहीं। To publish this letter of mine in your newspaper, कि आप ये मेरा लेटर जो है न्यूज़पेपर पे पब्लिश कर दीजिए, सो that, आप आगे देखिए ये इसका सही आंसर है कि D, to publish this letter of mine in your newspaper so that the concern authorities initiate necessary steps, कि ताकि जो उससे रिलेटेड कंसर्न अथॉरिटीज़ हैं जो इस मामले को देखेंगी वो ज़रूरी कदम उठा सकें। ठीक है, नंबर क्वेश्चन फाइव। अब क्वेश्चन फाइव देखिए, इसमें बहुत ध्यान से देखिएगा बच्चों, टू नेसेसरी स्टेप्स उठा सके, क्यों? To ban the loud speaker during the examination, to कि एग्जामिनेशंस के दौरान लाउड स्पीकर को बैन कर दिया जाए, to start the loud speakers during the examination, कि भाई एग्जामिनेशंस के दौरान जो है लाउड स्पीकर्स को ऑन कर दिया जाए, नहीं बिल्कुल नहीं। टू पोस्टपोन द एग्जाम, कि एग्जाम ही पोस्टपोन कर दिए कि हम लाउड स्पीकर बजाएंगे, उत्सव है तो एग्जाम पोस्टपोन कर, नहीं ये भी बिल्कुल नहीं। टू कैंसिल द एग्जामिनेशन, नहीं ये भी बिल्कुल नहीं। इसमें ऑप्शन डी गलत लिखा हुआ है, इसका सही आंसर ए है, to ban the loud speakers during the examinations, कि जब एग्जाम्स चल रहे हैं तो उन दिनों लाउड स्पीकर्स को बैन कर दिया जाए, है ना।
ठीक है, तो इसका आंसर नंबर फाइव का ए है और इसमें गलत लिखा है डी, तो ए। और आपको ये भर के thanking you yours truly Prabhu Kumar, this is the answer, है ना। तो बी वेरी अटेंटिव, कुछ किताबों में भी गलत आंसर्स दिए हुए हैं बच्चों, मेरे हिसाब से आप ठीक से देखिए, प्रैक्टिस कीजिए। मैं लिंक दे दूंगी उसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से जाके लेटर्स का फॉर्मेट क्या होता है बोर्ड के हिसाब से, CBSE बोर्ड के हिसाब से आप उसको चेक कर सकते हैं, काम कर सकते हैं उसमें। Thank you, thank you so much.